नमस्कार साथियों, हमारे एक साथी ने पूछा कि ये जो ऑक्सिलरी का पावर सर्किट है आरनो वाला, यहाँ पे QLA जो रिले है, यहाँ पे Q45 के दो इंटरलॉक क्यों दिए हैं? मतलब एक इंटरलॉक से काम चला लेना चाहिए था, तो दो इंटरलॉक क्यों दिए? तो जो कोई क्वेश्चन पूछता है तो मैं कमेंट में इतना डिटेल में जवाब नहीं दे पाता, तो मैंने सोचा कि छोटा सा वीडियो बना दूं ताकि सभी लोग को ये समझ में आ जावे। देखिए, जहाँ जहाँ भी इंटरलॉक क्लोज करवाना अत्यंत ज़रूरी होता है वहाँ पे पैरेलल में दो इंटरलॉक दिए जाते हैं। जहाँ बहुत ही ज़रूरी, अत्यंत ज़रूरी होता है वहाँ पर दो इंटरलॉक पैरेलल में लगाए जाते हैं। वो क्यों? कि भाई ये क्लोज नहीं होगा तो ये तो हो जाएगा, कम से कम दोनों में से एक तो हो जाएगा, यूं ये खराब हो गया तो ये तो हो जाएगा। और जहां इंटरलॉक के ओपन की महत्वता है, यानी कि ओपन होना अत्यंत जरूरी है, वहां सीरीज में दो इंटरलॉक लगाते हैं। तो जैसे आपने देखा होगा वो सी वन फोर्टी फोर्टी फाइव के जो है वो दो इंटरलॉक लगा के रखे हैं सीरीज में, कि भाई वहाँ पे क्या ओपन होने का महत्व होता है। तो भाई ये ओपन नहीं होगा तो कम से कम ये तो ओपन हो जाएगा, यानी कि कट पैदा जहाँ करना अत्यंत जरूरी है वहाँ सीरीज में लगाए जाएंगे, और जहाँ जॉइंट करना अत्यंत जरूरी है, कनेक्शन जरूरी है, वहाँ पे पैरेलल में इंटरलॉक लगाए जाते हैं। तो यहाँ पे दो लगाने का, एक लगाने का महत्व तो आपको समझ में आ गया होगा कि भाई ये जब डीजे क्लोज करते हैं, आर नो स्टार्टिंग में ओवरलोड होता ही है, तो QLA का जो सर्किट है वो यहीं का यहीं पूरा हो जावे, यहीं का ही, यानी कि इधर नहीं पहुँचे। और एक इंटरलॉक ख़राब हो गया तो इसके द्वारा वो सर्किट पूरा हो जावे, इसके लिए दो लगाए हैं। तो मेरे को आशा है कि अब इस छोटे से वीडियो के द्वारा आपको समझ में आ गया होगा कि एक की जगह ये दो इंटरलॉक क्यों लगाए हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट करके अवश्य बताएं कि अब समझ में आ गया है। धन्यवाद।